Allahabad High Court Steno का फॉर्म जो भी स्टूडेंट्स भर रहे हैं तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर Office Timing आपकी 10 से 5 रहती है। साथ ही District Allocation आपका रैंडम किया जाता है, ऐसा नहीं कि आपसे कोई भी प्रेफरेंस मांगी जाती है। जैसे ही आपका फाइनल रिजल्ट आता है उसके एक या दो महीने बाद आपका District Allocation किया जाता है। मे बी आपका जो District Allocation है वो आपका नंबर वाइज रहता है, जैसा अब ये उनके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि वो क्या करते हैं कि आपका जो भी आपका डोमिसाइल, मतलब जिस भी सिटी में आप रहते हो उसी के नियर बाई आपका अलॉट करते हैं, ठीक है। नंबर अच्छे हुए तो हो सकता है वहाँ पे दे दे जैसा वैकेंसी रहे, लेकिन कोई भी प्रेफरेंस वगैरह आपसे नहीं मांगी जाती District Allocation की। अब दूसरी बात यह आती है भाई किस तरीके से अब ट्रांसफर का क्राइटेरिया होता है, अगर मुझे मेरा डिस्ट्रिक्ट नहीं मिल के दूसरा डिस्ट्रिक्ट मिल गया तो उसका भी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपकी जो Office Timing 10 से 5 है ये आपकी बिल्कुल एग्जैक्ट रहती है। ऐसा नहीं कि नहीं है कि आप जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या रहता है कि आप जैसे साढ़े नौ का है तो भाई 10 या 10:15 तक भी जा सकते हो, ये आपके ऑफिसर के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पर आपको पूरा डिसिप्लिन में रहना होता है। यहाँ पे आपको दस बजे आपको एग्जैक्ट पहुंच जाना होता है, अपनी वो जो अपनी वो आपका बेंच रहती है, सीट रहती है, उस पर बैठ जाना होता है और आपका पाँच बजे तक आपका पूरा टाइम जो है वो रहता है। कई बार पाँच से साढ़े पाँच भी हो सकता है, जैसा आपका जो जज है उसी हिसाब से जैसा वर्कलोड रहता है। दूसरी चीज़ ये आती है कि जो भी स्टूडेंट्स जो ये सोचते हैं कि भाई अब इतना ज़्यादा हो गया, लंच आवर्स का क्या रहता है वो भी मैं बता देता हूँ कि लंच आवर्स आपका डेढ़ से दो रहता है। वैसे आपका फिक्स नहीं रहता है क्योंकि इतना ज़्यादा काम रहता है तो फिर आपको जब टाइम मिल जाए तब आप कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा रहता है, ये ऑलरेडी आप सभी को भी पता होगा। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो इवन Jr. Assistant के लिए भी अगर मैं बात कर लूँ तो उनके लिए भी सेम रहता है, ठीक है। साथ ही आपका जो वर्क जो रहता है वो भी उनके लिए लगभग लगभग सेम रहता है, ठीक है। बस यहाँ पे एक ही चीज़ अच्छी है और वो ये है कि अभी जो प्रमोशंस है, जैसे ही आपका कंफर्मेशन क्लियर होता है तो दो लगभग ढाई साल में, ढाई या तीन साल में आपका जो प्रमोशन है वो आप सभी का हो जाता है, अगर आपकी रैंक जो है उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में अच्छी है। और आपका जो ऊपर का जो बयालीस सौ ग्रेड पे भी जो स्टेनो होते हैं, ठीक है, उसी डिस्ट्रिक्ट में वो आपके आगे प्रमोट हो चुके होते हैं, क्योंकि ये जितना भी प्रमोशन होता है वो आपका ऊपर वाली सीट अगर खाली उसी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सारे प्रमोशंस होते हैं, ठीक है। कोई आपका हाईकोर्ट लेवल पे नहीं होते, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपके प्रमोशन होते हैं जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आप पोस्टेड हो, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपका प्रमोशन जो है वो आप सभी का रहता है, ठीक है। तो अगर ये जानकारी वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी अपडेट्स के लिए, बाकी District Allocation का मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा।